अब रॉ फाइल को एडिट करने का सबसे बड़ा बेनिफिट जो है मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे कलर प्रोफाइल का ऑप्शन है जो बाय डिफ़ॉल्ट एडोबी कलर होता है, एडोब एडोबी जो भी आप बोलते हो। अब एडोब कलर ये बाय डिफ़ॉल्ट मोस्टली Lightroom में यही लेगा, बट जो हम फोटोज़ लेते हैं, जैसे मैं कैनन कैमरा से लेता हूँ तो ऑब्वियसली उसका जो कलर्स हैं वो अलग होंगे। Lightroom by default Adobe colour लेता है, इसको हम चेंज कर सकते हैं अगर आप रॉ में शूट करते हो। अब वो कैसे चेंज होता है, यहाँ पे सबसे नीचे ऑप्शन है ब्राउज़ का, अगर मैं वहाँ पे जाता हूँ, अब यहाँ पे आपके जो कैमरा में बाय डिफ़ॉल्ट ऑप्शंस आते हैं, आप यहाँ देखोगे आपको याद आएगा जो प्रोफाइल्स होते हैं, कलर प्रोफाइल्स जो आप मैनुअली सेट कर सकते हो कैमरा में, faithful, landscape, neutral, portrait, standard. मैं जब जेपेग में शूट करता हूँ मैं उसको स्टैंडर्ड पे रखता हूँ। अब यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप इस कलर प्रोफाइल को लेके एडिटिंग स्टार्ट कर सकते हो। और यहाँ पे क्या डिफरेंस आता है मैं आपको एक जल्दी से बिफोर आफ्टर दिखाता हूँ। अभी मैंने कैमरा स्टैंडर्ड लगा लिया है जो मेरी कलर प्रोफाइल है। What if I go back to Adobe colour, अभी मैं आपको दिखाऊंगा और आप कलर्स पे ध्यान देना ज़रा स्क्रीन पे क्या चेंज होता है। आपने देखा कैसे डीसैचुरेट हो गई इमेज, because जो कलर्स हैं वो चेंज हो जाते हैं। तो अगर आपको ट्राई करना है कि नेचुरल कलर्स जो आपके कैमरा से कैप्चर हो रहे हैं वो चाहिए, तो आप सीधा यहाँ प्रोफाइल में जाके ब्राउज़ में जाओगे, जो आपकी प्रोफाइल आपको चाहिए आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद आप उस प्रोफाइल को यूज़ कर सकते हो। ये है सबसे पहला बेनिफिट। सेकंड बेनिफिट है वाइट बैलेंस का। अब यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ, पहले मैं जेपेग इमेज को लेता हूँ। अब इसी का मेरे पास एक जेपेग इमेज है। अगर मैं वाइट बैलेंस के इस सेक्शन में जाऊँगा, यहाँ पे एज शॉर्ट लिखा हुआ आ रहा है, इसके ऊपर अगर मैं क्लिक करता हूँ मेरे पास सीधा तीन ऑप्शंस आ रही हैं बस, एज शॉर्ट, ऑटो और कस्टम। बट अगर मैं रॉ इमेज पे जाता हूँ इसी फ़ोटो की, अब यहाँ आप देखोगे कितने सारे ऑप्शंस हैं। और अगर आप ये ऑप्शंस देखोगे आपको याद आएगा आपके जो कैमरा में वाइट बैलेंस के प्रीसेट्स होते हैं वो भी यही होते हैं। सो दिस इज़ अमेजिंग कि आप जब रॉ में शूट कर रहे हो आप वाइट बैलेंस कुछ भी चेंज कर सकते हो। अगर आप शूट करते टाइम सेलेक्ट करना भूल गए, रॉ में आपके पास ऑप्शन है। फॉर एग्जांपल आपको शेड चाहिए, आप यहाँ से शेड कर सकते हो। देन यहाँ से जाके फ्लोरेसेंट चाहिए, टंगस्टन चाहिए, तो बेसिकली जो भी मेरे को वाइट बैलेंस चाहिए मैं यहाँ से सेलेक्ट कर सकता हूँ एंड उसके बाद मैं अपनी एडिटिंग को स्टार्ट कर सकता हूँ। अब अगर आप इन चीज़ों से सरप्राइज नहीं हुए, मैं आपको एक बहुत ही सरप्राइजिंग चीज़ दिखाता हूँ। उसके लिए मैं दूसरी इमेज ले लेता हूँ। तो मैंने पहले से इमेजेस डाली हुई हैं। ओके, सो ये एक शिमला का शॉट है, लैंडस्केप शॉट। तो पहले मैं जेपेग इमेज लेता हूँ, ये जेपेग इमेज है। अब इसमें मैं क्या करूँगा, हाईलाइट्स को एकदम माइनस में ले आऊँगा, वाइट्स को एकदम माइनस में ले आऊँगा। अब आप स्काई में देखो, क्लाउड्स में कुछ ऑड दिख रहा है आपको।
मैं दिखाता हूँ, यहाँ पे ये जो क्लाउड्स आप देखोगे ये पूरा ब्लोन आउट हो चुका है, कुछ भी डिटेल्स नहीं है। और यही शॉट अगर मैं रॉ में लेता हूँ और मैं इसको हाईलाइट्स और वाइट से एकदम नीचे लेके आ जाता हूँ, अब आप देखो कितना डिफरेंस है। मैं एक बार कंपैरिजन दिखाता हूँ आपको। ये है जेपेग क्लाउड्स देखना और ये है रॉ, कितना बड़ा डिफरेंस है। जहाँ हाईलाइट्स है आप उसको कितना ईजिली रिकवर कर सकते हो। यही सबसे मेन रीज़न है मैं क्यों बोलता हूँ कि हमेशा रॉ इमेज कैप्चर भी करो और एडिट भी करो, ताकि अगर आपका शॉट ओवर एक्सपोज हो रहा है तो आप उसको एडिटिंग में काफ़ी हद तक रिकवर कर सकते हो। अब लास्ट डिफरेंस और लास्ट बेनिफिट जो मैं आपको दिखाऊंगा रॉ फाइल को एडिट करने का, वो है एनेबल प्रोफाइल करेक्शंस। अब यहाँ पे आप ध्यान से देखना, जब मैं एनेबल प्रोफाइल करेक्शन पे क्लिक करता हूँ तो कैसे इमेज का पर्सपेक्टिव चेंज हो रहा है। ये बेसिकली जो डिस्टॉर्शन इंट्रोड्यूस हो जाता है, ये 14 mm है, काफ़ी वाइड एंगल है, फुल फ्रेम पे 14 mm is way too wide. उस वजह से जो डिस्टॉर्शन आ रहा है ये एनेबल करने से मैं उसको कंट्रोल कर सकता हूँ। दूसरी चीज़, अगर मैं ऑन एंड ऑफ करूँगा, आप देखना है एजेस में काफ़ी ब्राइट आपको दिख रहा है, वो ब्राइट नहीं है, बेसिकली जो विनिएटिंग होता है वो उसको हटा रहा है। तो ये डिस्टॉर्शन और विनिएटिंग आप मैनुअली भी एडजस्ट कर सकते हो इस ऐप में, यहाँ पे स्लाइडर्स को यूज़ करके। मैं एक बार दिखा देता हूँ, ये देखो ये डिस्टॉर्शन कंट्रोल हो रहा है। एंड उसी तरह मैं विनिएटिंग को भी कंट्रोल कर सकता हूँ। यहाँ पे आप देखोगे मैं इंट्रोड्यूस भी कर सकता हूँ विनिएटिंग एंड हटा भी सकता हूँ। सो ये चार अमेजिंग बेनिफिट्स हैं रॉ फाइल को एडिट करने के। कुछ और भी हैं, मे बी मैं आगे कभी कवर करूँगा, बट मेजरली ये चार बेनिफिट्स हैं, स्पेशली जब आप लाइटरूम में रॉ फाइल को एडिट करते हो। सो आई होप ये वीडियो यूज़फुल था, आपको कुछ नया जानने को मिला और आगे आप ट्राई करोगे रॉ फाइल को एडिट करो और शूट भी उसी में करो। अगर ये वीडियो यूज़फुल था, do hit the like button, और एक चीज़ करना, कमेंट करके बताना मेरे को कि आप पहली बार, अगर आपको याद है इस चैनल पे आप कब आए थे, मंथ याद है, ईयर याद है, या आपने रिसेंटली सब्सक्राइब करा है तो वो बता देना। सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लेना। I will see you in the next video. तब तक take care and keep clicking and keep editing.